नमस्कार दोस्तों, CrescentEducationClasses में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज है भारतीय राज्य व्यवस्था का पार्ट 5। आज का टॉपिक रहेगा राष्ट्रपति एवं उपराष्ट्रपति। पिछले वीडियो में हमने आपको बताया था कि राष्ट्रपति एवं उपराष्ट्रपति पर नेक्स्ट वीडियो रहेगी और आप उसको पढ़ कर आइएगा। रोज शाम को हम दोस्तों क्विज करवाते हैं, 20 महत्वपूर्ण स्मार्ट क्वेश्चंस आपको प्रोवाइड करवाते हैं। इनसे डायरेक्टली और इनडायरेक्टली आने वाले सभी एग्जाम में क्वेश्चंस आ सकते हैं, चाहे आप पीसीएस की तैयारी कर रहे हो, चाहे पुलिस, patwari, ro_aro, सभी एग्जाम के लिए ये महत्वपूर्ण है। तो चलिए आज की वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों आज का पहला प्रश्न है, राष्ट्रपति के निर्वाचक मंडल के सदस्य होते हैं। आपके सामने चार ऑप्शन है, संसद के दोनों सदनों के निर्वाचित सदस्य, राज्य विधानमंडल के दोनों सदनों के निर्वाचित सदस्य, सभी राज्यों के विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य, दिल्ली और पुदुचेरी के विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य। दोस्तों ये क्वेश्चन इस तरह का है, कूट वाला है, <clears throat> हालांकि मैंने इसमें कूट नहीं बनाया है। एक से ज़्यादा आंसर हो सकते हैं, मतलब कि ए बी सी भी हो सकता है, बी सी डी भी हो सकता है, ए सी डी भी हो सकता है, इस तरह से, ठीक है। एक से ज़्यादा आंसर इसके हो सकते हैं, क्योंकि जो कूट वाले क्वेश्चन होते हैं उनको सेट करने में थोड़ा टाइम लगता है, तो मैं फिर उसमें टाइम वेस्ट नहीं करना चाहता, ठीक। तो आप इसके अपने अकॉर्डिंग आंसर दीजिए। जितने भी लोग हमारे संग एक बार जुड़ गए हैं, वीडियो को जरूर लाइक कर दें और अपने दोस्तों के बीच में जरूर शेयर कर दें। चैनल पर पहली बार आ रहे हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो राष्ट्रपति के निर्वाचक मंडल के सदस्य कौन-कौन होते हैं? देखिए <clears throat> आर्टिकल 54 है, यहाँ पर राष्ट्रपति के निर्वाचक मंडल के सदस्यों के बारे में बताया गया है, ठीक है। आर्टिकल 54 बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इसमें क्या होता है कि संसद के दोनों सदनों के निर्वाचित सदस्य होने चाहिए, ठीक है, ध्यान रखना, निर्वाचित, मनोनीत नहीं आएंगे इसमें, ठीक है। <clears throat> इसके बाद देखिए अगला आता है सभी राज्यों की विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य, विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य आते हैं, विधानमंडल के नहीं, ठीक है। और इसके अलावा दिल्ली और पुदुचेरी विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य, ठीक है, इनको भी इसमें जोड़ा गया है, यानी कि राष्ट्रपति के निर्वाचक मंडल में जोड़ा गया है। तो इस तरह से ए सी डी इसका राइट आंसर है, ए भी होगा, सी भी होगा और डी भी होगा, ठीक है। पहले दिल्ली और पुदुचेरी की विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य नहीं हुआ करते थे, ठीक है, लेकिन सत्तरवां संविधान संशोधन हुआ, कौन सा? सत्तरवां, सेवनटीन, ठीक है, सत्तरवां संविधान संशोधन अधिनियम हुआ उन्नीस सौ बयानवे में, और फिर जो दिल्ली और पुडुचेरी हैं इसकी विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्यों को भी राष्ट्रपति के निर्वाचक मंडल में शामिल किया गया। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारतीय राष्ट्रपति के विषय में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। अगेन ये एक ऐसा क्वेश्चन है जिसमें एक से ज्यादा आंसर हो सकते हैं, ठीक है। वह भारत का नागरिक हो, वह 35 वर्ष की आयु पूरी कर चुका हो, वह संसद का सदस्य निर्वाचित होने की योग्यता रखता हो। तो कितने आंसर इसमें सही हो सकते हैं? देखिए भारत का जो राष्ट्रपति है उसकी अर्हताओं के बारे में आर्टिकल 58 में बोला गया है, ठीक है, आर्टिकल 58 में, ठीक। तो आर्टिकल 58 ये बोलता है कि जो भारत का राष्ट्रपति है, पहले तो दोस्तों वो भारत का नागरिक होना चाहिए, दूसरा वह 35 वर्ष की आयु पूरी कर चुका हो, ठीक है, वह संसद का सदस्य निर्वाचित होने की योग्यता रखता हो। देखिए ये जो संसद है ये यहाँ पर थोड़ा गलत हो गया, ठीक है, यहाँ पर होना चाहिए था लोकसभा, ठीक।
तो संसद का मतलब क्या है भाई? संसद में तो आपका राज्यसभा भी आ जाएगी, ठीक है। तो वह लोकसभा का सदस्य निर्वाचित होने की योग्यता रखता हो, ये यहाँ पर होना चाहिए। तो सी वाला क्या हो जाता है? अपने आप ही गलत हो जाता है, ठीक है। और वह किसी लाभ के पद में ना हो, ठीक है, ऑफिस ऑफ प्रॉफिट पर ना हो। ये सामान्य योग्यताएं <clears throat> जो कि आर्टिकल 58 में भारत के राष्ट्रपति के विषय में उल्लिखित है, ठीक है, ये आप याद करेंगे, ठीक। चलिए आगे बढ़ेंगे। भारत का राष्ट्रपति अपना त्यागपत्र किसको संबोधित करके देगा? अब चलो ये एक ऐसा क्वेश्चन है जिसमें आपका केवल एक ही आंसर होगा, ठीक है। तो भारत का राष्ट्रपति अपना त्यागपत्र किसको संबोधित करके देगा? <clears throat> लोकसभा अध्यक्ष को, उपराष्ट्रपति को, प्रधानमंत्री को या फिर भारत के मुख्य न्यायाधीश को? तो इसका राइट आंसर है दोस्तों किसको? उपराष्ट्रपति को, ठीक है। राष्ट्रपति क्या करता है? अपना जो त्यागपत्र है वो उपराष्ट्रपति को संबोधित करके देता है, ठीक है। और इसका कौन सा आर्टिकल है? छप्पन क या छप्पन एक बोल लो, ठीक है। तो छप्पन एक में बताया गया है कि जो राष्ट्रपति है वो अपना उपराष्ट्रपति को संबोधित करके त्यागपत्र देता है, ठीक है। और उपराष्ट्रपति इसकी सूचना फिर तुरंत लोकसभा अध्यक्ष को देता है, ठीक है। और राष्ट्रपति कितने वर्ष तक की अवधि पर तक अपना पद धारण कर सकता है दोस्तों? पांच वर्ष तक, ठीक है। पांच वर्ष तक वो अपना पद धारण कर सकता है, ठीक है। अब अगला प्रश्न देखिए, भारत के निम्नलिखित राष्ट्रपतियों में से कौन ट्रेड यूनियन आंदोलन से संबंधित रहे हैं? बहुत अच्छा प्रश्न है। <clears throat> ट्रेड यूनियन आंदोलन से संबंधित कौन से राष्ट्रपति रहे हैं? V V Giri, doctor Fakhruddin Ali Ahmed, doctor Zakir Hussain या फिर डॉक्टर के आर नारायण. क्या इसका राइट आंसर होगा? तो इसका राइट आंसर क्या है दोस्तों? इसका राइट आंसर है वी वी गिरी, ठीक है। वी वी गिरी चौथे नंबर के भारत के राष्ट्रपति थे, ठीक है। तो 1969 से लेकर 1974 ये इनका कार्यकाल है, ठीक है। तो अखिल भारतीय ट्रेड यूनियन कांग्रेस के ये दो बार अध्यक्ष रहे हैं, ठीक। तो ट्रेड यूनियन आंदोलन से इनका संबंध रहे, ठीक है। All India trade union Congress के ये दो बार अध्यक्ष रह चुके हैं, ठीक है। और ध्यान रखना है कि जो डॉक्टर जाकिर हुसैन है, ठीक है, और डॉक्टर फखरुद्दीन अली अहमद है, ये ऐसे राष्ट्रपति रहे हैं जिनका निधन उनके कार्यकाल में ही हो गया था। तो कभी कभार ये प्रश्न भी पूछा जा सकता है कि ऐसा कौन सा राष्ट्रपति है जिनका निधन उनके कार्यकाल में ही हो सकता है। तो इसमें से एक नाम लिख लेंगे जाकिर हुसैन, बाकी कुछ अलग नाम होंगे। ऐसे ही डॉक्टर फखरुद्दीन अली अहमद का नाम लिखा जाएगा, बाकी कुछ अन्य ऑप्शन होंगे। तो ये सब चीज़ें आपको मैं एक्स्ट्रा फैक्ट्स भी बताते रहूँगा, ठीक हो गया। तो वीवी गिरी किससे रिलेटेड थे? ट्रेड यूनियन आंदोलन से संबंधित रहे, ठीक है। <clears throat> चलिए आगे बढ़ते हैं।
<clears throat> भारत सरकार का संवैधानिक अध्यक्ष कौन होता है? एक ही ऑप्शन होगा इसका, ठीक है, राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, भारत का मुख्य न्यायाधीश या महान्यायवादी, ठीक। <clears throat> तो बहुत सिंपल सा है इसका आंसर। क्या इसका आंसर है? राष्ट्रपति। भैया भारत सरकार का जो संवैधानिक अध्यक्ष होता है वो कौन होता है? राष्ट्रपति होता है, ठीक है। आर्टिकल है 53 1, ठीक। तो इसके अनुसार क्या है भैया, जो कार्यपालिका शक्ति होती है संघ की, एग्जीक्यूटिव पावर, वो राष्ट्रपति में ही निहित होती है, ठीक है। लेकिन वो क्या करता है, अपने अधीनस्थों के माध्यम से इन कार्यों को करवाता है, ठीक है। <clears throat> ये मैं आपको पहले भी टॉपिक में बता चुका हूँ, ठीक। और इसके अलावा जो आर्टिकल 53 है, 53 का यानी 53 का टू पार्ट है, राष्ट्रपति क्या होता है, संघ के जितने भी सशस्त्र बल होते हैं, ठीक, उनका क्या होता है, सर्वोच्च कमांडर। यानी कि हमारी बात चल रही है थल सेना, जल सेना, वायु सेना ना, तो इनका सर्वोच्च कमांडर भी कौन होता है दोस्तों, राष्ट्रपति होता है, ठीक। तो यहाँ से इसका भारत का जो सरकार का संवैधानिक अध्यक्ष होगा वो कौन होगा, राष्ट्रपति होता है, ठीक। चलिए आगे बढ़ेंगे। <clears throat> भारत के राष्ट्रपति एवं उपराष्ट्रपति के निर्वाचन के संबंध में विवादों का समाधान कौन कर सकता है? सिंपल सा ऑप्शन है, भारत का महाधिवक्ता करेगा, संसद करेगी, सर्वोच्च न्यायालय करेगा या फिर इनमें से कोई नहीं। तो भारत के राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति के निर्वाचन के संबंध में विवादों का समाधान कौन करेगा दोस्तों? ये करेगा उच्चतम न्यायालय, यानी कि सर्वोच्च न्यायालय, सुप्रीम कोर्ट होगा, ठीक है। अनुच्छेद कौन सा है? 71 1, ठीक है। तो राष्ट्रपति हो चाहे उपराष्ट्रपति, तो इसके निर्वाचन से संबंधित जितने भी डाउट्स हैं या जितने भी डिस्प्यूट्स हैं, इनका समाधान भारत की सुप्रीम कोर्ट करेगा और उसका ही निर्णय क्या होता है, अंतिम माना जाता है। चलिए आगे बढ़ेंगे। केंद्र और राज्य के मध्य संसाधनों के वितरण के लिए सुझाव देने हेतु राष्ट्रपति द्वारा किस निकाय का गठन किया जाता है? बहुत अच्छा क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट भी, ठीक है। केंद्र और राज्य के मध्य में संसाधनों का वितरण करना है, एक तरह से वित्त का, ठीक है। उनका वितरण करने के लिए एक राष्ट्रपति किसी बॉडी का गठन करता है, तो वो बॉडी कौन सी है? वित्त आयोग है, नीति आयोग है, कराधान जांच आयोग है या फिर राज्य वित्त आयोग है। तो कौन है इसका राइट आंसर? इसका राइट आंसर है वित्त आयोग। <clears throat> वित्त आयोग से रिलेटेड कौन सा आर्टिकल है दोस्तों? 280, ठीक है। तो अनुच्छेद 280 के तहत पे प्रत्येक पांच साल पर या प्रत्येक पांच साल की समाप्ति पे राष्ट्रपति क्या करता है, एक वित्त आयोग का गठन करता है। मतलब कि पांच साल जैसे खत्म होने वाले होते हैं उसे जस्ट पहले क्या कर देता है, राष्ट्रपति एक वित्त आयोग का गठन करता है, ठीक है। तो आयोग क्या करता है भाई, जो संघ है और राज्य है, ठीक है, यानी कि सेंट्रल और स्टेट, इन दोनों के बीच में क्या करता है, करों का बंटवारा करता है, ठीक है। <clears throat> तो ये चीज आपको ध्यान में रखनी चाहिए, ठीक। <clears throat> चलिए आगे बढ़ते हैं। अभी वैसे देखा जाए तो एक करंट का क्वेश्चन क्या बन सकता है कि भाई अभी पंद्रहवें वित्त आयोग का गठन किया गया है, तो कौन है उसके अध्यक्ष? एन के सिंह।
ठीक है, एन के सिंह। पंद्रहवां वित्त आयोग चला है ना, तो इसकी अनुशंसाएं कब तक चलेंगी? 2020 से 2025 तक, ठीक। तो एन के सिंह की अध्यक्षता में पंद्रह वित्त आयोग का गठन किया गया था, ठीक है। तो एन के सिंह की सिफारिशें अभी चल रही हैं, ठीक, चलेंगे। अगला देखिए प्रश्न, भारत के उपराष्ट्रपति का चुनाव किया जाता है। भारत के उपराष्ट्रपति, अब उपराष्ट्रपति की बात आ रही है तो भारत, भारत के राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति का चुनाव किया जाता है संसद के सदस्यों द्वारा, राज्यसभा के सदस्यों द्वारा, संसद के निर्वाचित सदस्यों द्वारा, संसद और विधानमंडल के सदस्यों द्वारा। तो क्या इसका राइट आंसर होगा? <clears throat> इसका राइट आंसर है क्या दोस्तों? ए वाला, ठीक है, संसद के सदस्यों द्वारा ही भारत के उपराष्ट्रपति का चुनाव किया जाता है। अब संसद में कौन आते हैं? लोकसभा और राज्यसभा, ठीक है। इसके लिए आर्टिकल है 66(1, ठीक। ध्यान रखना कि वहां पर उपराष्ट्रपति में कौन थे? संसद के निर्वाचित सदस्य थे। यहाँ पर क्या है? संसद के कुल टोटल सदस्य, यानी कि जो मनोनीत सदस्य हैं वो भी यहाँ पर आ जाते हैं, ठीक है, मनोनीत भी यहाँ पर आते हैं, यहाँ ध्यान रखना, ठीक है। कौन सी संपद, कौन सी पद्धति चलती है दोस्तों? ध्यान रखना, अनुपातिक प्रतिनिधित्व पद्धति चलती है, ठीक है। एकल संक्रमणीय मत पद्धति के द्वारा निर्वाचन किया जाता है। दोनों में यही प्रोसेस अपनाई जाती है। कभी एक काम करूंगा, ये वीडियो में आपको बताऊंगा कि ये प्रोसेस कैसी होती है, ठीक है, बड़ी इंटरेस्टिंग सी प्रोसेस है, इसके बारे में बताऊंगा, लेकिन फिलहाल थोड़ा अभी उसको डिस्कस करने का समय नहीं है, ठीक है। अगला देखते हैं, उपराष्ट्रपति पदेन अध्यक्ष होता है। पदेन अध्यक्ष होता है, पदेन अध्यक्ष समझते हैं ना? पदेन अध्यक्ष का मतलब ये होता है <clears throat> कि भैया आप अगर उस पद में हो तो आप उस ऑटोमेटिकली अध्यक्ष बन जाओगे फलाना चीज के, ठीक है। पदेन का मतलब है क्योंकि आपके पास वो पद है तो आप ऑलरेडी उसके अध्यक्ष बन जाओगे, ठीक। तो क्या उपराष्ट्रपति किसका पदेन अध्यक्ष होता है? राज्यसभा का होता है, लोकसभा का होता है, योजना आयोग का होता है, या फिर राष्ट्रीय विकास परिषद का होगा? तो इसका राइट आंसर क्या है दोस्तों? ये होता है राज्यसभा का, ठीक है। राज्यसभा का सभापति कौन होता है? उपराष्ट्रपति होता है, ठीक है। तो ये एक्चुअली क्या है? ये इसका पदेन अध्यक्ष होता है, यानी कि एक्स ऑफिशियो चेयरमैन होता है, क्योंकि उसका पद है वो उसके कारण होता है, ठीक है। इसके लिए आर्टिकल कौन सा है? 89, 89 1 आर्टिकल है, तो उसके अंतर्गत भारत का उपराष्ट्रपति राज्यसभा का पदेन सभापति होगा, ठीक है। तो यहाँ पर ध्यान रखना, <clears throat> ये जो उपराष्ट्रपति का प्रावधान है ये हमने कहाँ से लिया है? अमेरिका के संविधान से लिया है, ठीक है। चले आगे बढ़ेंगे। <clears throat> अगला देखो, राष्ट्रपति द्वारा लोकसभा के लिए एंग्लो इंडियन समुदाय के कितने सदस्यों को मनोनीत किया जा सकता है? <clears throat> Lok Sabha के लिए बात चल रही है, ठीक है। लोकसभा के लिए एंग्लो इंडियन समुदाय के कितने सदस्यों को मनोनीत किया जा सकता है? दो, चार, आठ या राष्ट्रपति के विवेक पर आधारित है। इसका राइट आंसर क्या है? इसका राइट आंसर है दो, ठीक है। संविधान का अनुच्छेद है, आर्टिकल है 331, ठीक है। अगर कोई राष्ट्रपति है वो क्या कर सकता है? आंग्ल इंडियन यानी कि आंग्ल भारतीय समुदाय के आ, <clears throat> दो सदस्यों को क्या कर सकता है, मनोनीत कर सकता है, ठीक है। इसके लिए क्या है कि राष्ट्रपति को लगता है कि अगर भैया एंग्लो इंडियन समुदाय का पर्याप्त प्रतिनिधित्व नहीं हो पा रहा है तो इसलिए वो करता है, ठीक है। तो ध्यान रखना कि ये आ, कौन से आर्टिकल में है, 331 में उल्लेखित है ये चीज़, ठीक है, कि एंग्लो इंडियन समुदाय के दो सदस्यों को मनोनीत किया जा सकता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे। <clears throat> भारत के महान्यायवादी की नियुक्ति कौन करता है? अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया, ठीक। तो अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया इसकी नियुक्ति कौन करता है? तो कौन करता है दोस्तों? <clears throat> ये भी कौन करता है? भारत का राष्ट्रपति करता है, ठीक है। भारत का राष्ट्रपति क्या करता है? भारत के महान्यायवादी की नियुक्ति करता है, ठीक है। बहुत अच्छा प्रश्न है, देखिए कई बार पूछा जाता है, कभी इंपॉर्टेंट जो, जो इंपॉर्टेंट पदों पे की नियुक्ति है ना, बहुत बार ये पूछी जाती है कि कौन किसकी नियुक्ति कर सकता है, ठीक है। तो ये मतलब यह बहुत अच्छे से पढ़ के जाना, इसमें बहुत बार ये चीज़ें पूछी जाती है कि भाई भारत का राष्ट्रपति किसकी, इसकी नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है, ठीक है। तो जैसे संघ का प्रधानमंत्री है, मंत्री हैं, ठीक है, राज्यों के राज्यपाल हैं, ठीक, उनकी नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? राष्ट्रपति। ऐसे ही सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के न्यायाधीश हैं, उनकी नियुक्ति भी भारत के राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। भारत का महान्यायवादी है, ठीक है। इसके अलावा भारत का नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक यानी कि कैग है, ठीक है, उसकी नियुक्ति भी भारत के राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है, ठीक। लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष है या फिर उसके सदस्य हैं, उनकी भी नियुक्ति भारत के राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। मुख्य निर्वाचन आयुक्त है, उनकी नियुक्ति भी किसके द्वारा की जाती है? राष्ट्रपति के द्वारा। मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष होते हैं, सदस्य होते हैं। तो ऐसे ही मतलब ये होता है, बहुत सारी चीज़ें हैं जिनकी नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है, उनको आप बिल्कुल बहुत अच्छे से पढ़ जाना, क्योंकि इनसे भी एक क्वेश्चन बन जाता है कई बार ना। तो <clears throat> यहाँ पर क्या हो गया, भारत का जो महान्यायवादी है इसकी नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? <clears throat> भारत के राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। अनुच्छेद है 76(1, ठीक है, 76(1। तो भारत का महान्यायवादी की नियुक्ति भारत के राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे। अच्छा, एक चीज़ और है, भारत के महान्यायवादी आपका क्या होता है, भारत का फर्स्ट लॉ ऑफिसर होता है, ठीक है, भारत का प्रथम विधि अधिकारी होता है, ठीक है। इसके वेतन और भत्तों का निर्धारण भी राष्ट्रपति ही करता है, ठीक है। भारत राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत तक ये नियुक्त होता है, ठीक है, ये भी ध्यान रखना। चलिए आगे बढ़ेंगे। भारत के राष्ट्रपति पर महाभियोग चलाया जा सकता है <clears throat> विशेष रूप से गठित अभिकरण द्वारा, उच्चतम न्यायालय द्वारा, केंद्र मंत्रिमंडल द्वारा या फिर संसद के द्वारा। <clears throat> तो क्या इसका राइट आंसर है दोस्तों? इसका राइट आंसर है संसद के द्वारा, ठीक है। देखिए, जब भी राष्ट्रपति पर महाभियोग का प्रस्ताव चलाया जाता है तो उस प्रस्ताव को किसके द्वारा चलाया जा सकता है दोस्तों? संसद के द्वारा, ठीक है। प्रस्ताव आप संसद के किसी भी सदन में प्रस्तुत कर, कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन अगर आप ऐसा प्रस्ताव ला रहे हैं, इससे कम से कम 14 दिन पहले राष्ट्रपति को आप लिखित रूप से सूचना देनी आवश्यक होती है, ठीक है। तो ध्यान रखना कि आप महाभियोग का प्रस्ताव राष्ट्रपति पर लगाते हैं या इसका खिलाफ कोई भी प्रस्ताव ऐसा ला रहे हैं तो उससे चौदह दिन पहले आप उसको सूचना दीजिए। आप राज्यसभा में भी ला सकते हैं और लोकसभा में भी ला सकते हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़ेंगे। भारत में से, भारत निम्नलिखित में से भारत के राष्ट्रपति के रूप में निर्विरोध किसे चुना गया था? ठीक, राजेंद्र प्रसाद, डॉक्टर एस राधाकृष्णन, नीलम संजीव रेड्डी या फिर डॉक्टर शंकर दयाल शर्मा। ठीक, तो इसका राइट आंसर क्या है? डॉक्टर नीलम संजीव रेड्डी। ठीक है, ये भारत के एकमात्र निर्विरोध चुने जाने वाले राष्ट्रपति हैं। ठीक है, और इनका कार्यकाल मैं बता दूं कितना है, 1977 से 1982 तक का इनका कार्यकाल है। भारत के छठे नंबर के राष्ट्रपति थे। ठीक है, चलिए आगे बढ़ेंगे। निम्न में से भारत के वह राष्ट्रपति कौन थे जो दो बार राष्ट्रपति के पद पर रहे? राधाकृष्णन, के आर नारायण, नीलम संजीव रेड्डी या फिर डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। तो बहुत सिंपल है, इसका राइट आंसर है क्या? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। भारत के प्रथम राष्ट्रपति थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। ये एकमात्र ऐसे राष्ट्रपति हैं जो कि दो बार लगातार <clears throat> निर्वाचित हुए। ठीक है, पहला इनका कार्यकाल है 1952 टू 1957। ठीक है, उसके बाद 1957 से 1962। ठीक है, तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद हमारे भारत के प्रथम राष्ट्रपति। ठीक है, अगला देखिए, भारत का राष्ट्रपति किस का एक अभिन्न अंग है? बहुत अच्छा इंपॉर्टेंट है। किसका अंग है दोस्तों? संसद का, लोकसभा का, राज्यसभा का या मंत्रिपरिषद का? तो क्या इसका राइट आंसर संसद का। देखिए, हमारी जो संसद होती है उसका एक अभिन्न अंग है भारत का राष्ट्रपति। संसद के तीन, संसद में क्या होता है, किससे मिलकर बनती है? राष्ट्रपति, राष्ट्रपति है ना, यहाँ पर लिख देता हूँ राष्ट्रपति, लोकसभा और राज्यसभा। ठीक है भाई, राज्यसभा। तो राष्ट्रपति, लोकसभा, राज्यसभा, <clears throat> तो ये तीन मिला के मिला के क्या बनाते हैं? हमारी संसद बनाते हैं। ठीक है, इसका आर्टिकल कौन सा है? आर्टिकल नंबर 79। ठीक, <clears throat> आर्टिकल 79 में साफ साफ कह रखा है कि भाई जो हमारी संसद है वो तीन से मिलकर बनेगी, राष्ट्रपति, लोकसभा और राज्यसभा। ठीक है, चले आगे बढ़ेंगे। दो पूर्ण अवधियों के लिए भारत के उपराष्ट्रपति कौन थे? अब ये भी वही चीज़ है कि भाई जो दो पूर्ण यानी कि लगातार दो बार उपराष्ट्रपति बनने वाले व्यक्ति कौन है? तो कौन है दोस्तों? वो है एस राधाकृष्णन, डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन। ठीक है, ये भी कौन कहाँ से कहाँ तक रहते हैं? 1952 से लेके 1957, वही जो <clears throat> राजेंद्र प्रसाद का कार्यकाल है। ठीक है, फिर 1957 से लेके 1962 भारत के उपराष्ट्रपति थे। ठीक है, इसके बाद फिर वो क्या बने? राष्ट्रपति बने 1962 से लेकर 1967। ठीक, तो दो बार उपराष्ट्रपति, एक बार राष्ट्रपति रहे। ठीक, ध्यान रखना इस चीज़ को। चलिए आगे बढ़ेंगे। <clears throat> अच्छा, 19 एक चीज़ और भी है उनके बारे में, 1954 में क्या मिला था उनको? भारत रत्न मिला था। ठीक है, तो ये सब चीज़ें ध्यान रखेंगे। चलिए आगे बढ़ेंगे। राष्ट्रपति द्वारा संसद के दोनों सदनों के लिए कुल कितने सदस्यों का मनोनयन किया जा सकता है? बड़ा अच्छा क्वेश्चन है। <clears throat> भाई राष्ट्रपति द्वारा संसद के दोनों सदनों के लिए कुल कितने सदस्यों का मनोनयन किया जा सकता है? ठीक है, कितना किया जा सकता है? देखिए बात करें अभी लोकसभा की, तो लोकसभा में तो हमने पढ़ा था कि भाई कितना करता है, आंग्ल इंडियन के कितने करता है, दो, ठीक है। और राज्यसभा में ये इंपॉर्टेंट है, ये ज़्यादातर पूछा जाता है, राज्यसभा में कितने कर सकता है, बारह, तो बारह और दो कितना हो जाएगा, कुल मिला के चौदह, यानी कि चौदह सदस्यों का कुल मिला के मनोनयन किया जा सकता है, ठीक है। भाई राज्यसभा में इंपॉर्टेंट है, राज्यसभा में बार बार पूछा जाता है। जो बारह सदस्यों को मनोनीत किया जाता है राष्ट्रपति के द्वारा, ये अलग अलग क्षेत्र के होते हैं, जैसे साहित्य के होते हैं, विज्ञान के, कला के, समाज सेवा के, ठीक है, ऐसे ये होते हैं, ठीक। तो इसके तहत पे क्या होता है भाई, इसका आर्टिकल मैं बताता हूँ, आर्टिकल है 83, ठीक है, 83 के तहत पे राष्ट्रपति के द्वारा संसद के राज्यसभा के 12 सदस्यों का मनोनयन किया जा सकता है, जबकि लोकसभा में दो आंग्ल भारतीय समुदाय के सदस्यों का मनोनयन किया जा सकता है। कुल मिला के कितने हो गए भाई, चौदह सदस्य हो गए, ठीक है। चले आगे बढ़ेंगे। भारतीय संविधान के अनुसार केंद्रीय मंत्री किसकी इच्छा पर अपने पद पर बना रह सकता है? किसकी इच्छा तक अपने पद पर बना रह सकता है दोस्तों? भारत के राष्ट्रपति, क्योंकि हम राष्ट्रपति पढ़ रहे हैं तो बहुत ईजी है इस समय पे टॉपिक, लेकिन ये समझ लेना कि क्वेश्चन जब मिक्स में आएंगे तो बड़े टफ लगेंगे आपको, ठीक, इसीलिए आपको एक्स्ट्रा फैक्ट्स भी आपको बता रहा हूँ। तो भारतीय संविधान के अनुसार भाई जो केंद्रीय मंत्री हैं हमारे, वो भारत के राष्ट्रपति की इच्छा पर्यंत तक, ठीक है, क्योंकि जो भारत का राष्ट्रपति है दोस्तों वही उनको नियुक्त करता है। आर्टिकल है इसके लिए सेवेंटी फाइव वन, ठीक है। भाई भारत के प्रधानमंत्री की नियुक्ति कौन करेगा? राष्ट्रपति करेगा, ठीक है। सबसे पहले क्या होता है भाई, जब सरकार बनती है तो क्या किया जाता है, राष्ट्रपति सबसे पहले क्या करता है, प्रधानमंत्री की नियुक्ति करता है, और फिर प्रधानमंत्री की सलाह पे अन्य मंत्रियों की नियुक्ति करता है, है ना, अन्य मंत्रियों की नियुक्ति करता है। तो भाई जो आर्टिकल सेवेंटी फाइव टू है वो ये कहता है कि भाई राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत ही ये अपना पद धारण कर सकते हैं, ठीक है। अब जब तक राष्ट्रपति चाहेगा तो कोई मंत्री अपने पद पर बना रह सकता है, ठीक है, लेकिन ध्यान रखना है कि उसको स, संस, वो सदन का सदस्य होना चाहिए, ठीक है, वो एक सदन का सदस्य होना चाहिए, ठीक है। और <clears throat> अन्यथा वो क्या करेगा, छः माह से अधिक तक नहीं रह सकता, छः माह से अधिक तक नहीं रह सकता, मतलब कि छः माह तक उसे किसी भी सदन का सदस्य उसको बनकर दिखाना होगा, ठीक है। ये चीज़ आप ध्यान रखना। देखिए अभी क्या हुआ, अभी हाल आपको पता ही होगा कि भाई उत्तराखंड में बीजेपी की सरकार बन रही है, ठीक है। अब बात आ रही है भाई पुष्कर सिंह धामी को मुख्यमंत्री बनाया जाएगा। अब पुष्कर सिंह धामी को मुख्यमंत्री कैसे बनाएंगे? पुष्कर सिंह धामी तो भाई जीते ही नहीं है, तो होगा क्या कि भाई अभी पुष्कर सिंह धामी को मुख्यमंत्री बना दिया जाएगा, लेकिन अगले छः माह में उनको एक विधानसभा में, अब यहाँ पर बात चल रही है, चल, ये तो लोकसभा की बात चल रही है, तो हम बात करेंगे विधानसभा में, तो यहाँ पर विधानसभा में उनको क्या करना पड़ेगा, एक सीट निकालनी पड़ेगी कोई भी, ठीक है। तो उनके लिए क्या करेगा, कोई व्यक्ति अपनी सीट छोड़ेगा और उनको क्या होगा, उपचुनाव में जीतना पड़ेगा। अगर वो छः माह में ऐसा नहीं कर पाए तो ऑटोमेटिकली उनको हटना पड़ेगा मुख्यमंत्री के पद पर। तो यहाँ पर ये चीज़ देखिए, इस चीज़ को समझिए, ठीक है। तो अभी क्या है कि पुष्कर सिंह धामी को मुख्यमंत्री बना दिया जाएगा और फिर क्या करेंगे, एक उपचुनाव किए जाएंगे, ठीक है। जो भी, जो भी विधायक उनके लिए सीट छोड़ेगा, ठीक है, बीजेपी का ही होगा जो भी विधायक छोड़, छोड़ेगा, और वो क्या करेंगे, उपचुनाव में उसमें जीत के फिर दोबारा से अपना मुख्यमंत्री बन जाएंगे। क्योंकि अभी आपने देखा होगा भाई पुष्कर सिंह धामी तो हार गए ना, चलिए आगे बढ़ेंगे। भारत के राष्ट्रपति के पद के लिए निर्वाचन का आयोजन निम्न में से कौन करता है? तो भारत के राष्ट्रपति के पद के लिए निर्वाचन आयोग का <clears throat> का आयोजन कौन करता है? भारत का उपराष्ट्रपति, भारत का निर्वाचन आयोग, भारत के मुख्य न्यायमूर्ति, भारत के अटॉर्नी जनरल। तो क्या है? भारत का निर्वाचन आयोग। ठीक है भाई, <clears throat> भारत का राष्ट्रपति हो चाहे उपराष्ट्रपति, ठीक, तो उसके लिए निर्वाचन का आयोजन कौन करेगा? भारत का निर्वाचन आयोग, यानी कि इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के द्वारा किया जाता है। ठीक है, अगला प्रश्न देखिए, राष्ट्रपति का अध्यादेश कितनी अवधि के लिए लागू रहता है? ठीक, बहुत इंपॉर्टेंट है। राष्ट्रपति का अध्यादेश कितने अवधि के लिए रहता है दोस्तों? ये रहता है छह माह तक। ठीक है भाई, आर्टिकल 123 बड़ा इंपॉर्टेंट है, 123, इसमें राष्ट्रपति को अध्यादेश जारी करने की शक्ति दी गई है। ठीक है, और राष्ट्रपति इस शक्ति का प्रयोग उस समय पर करता है जब संसद का कोई सदन, कोई एक सदन या फिर दोनों सदन सत्र में ना हो। ठीक है, तो ये जो अध्यादेश होता है ये क्या होता है, छह माह के लिए ही लागू रह सकता है। ठीक है, ध्यान रखना, ये अध्यादेश कब तक रह सकता है? छह माह तक के लिए ही लागू रह सकता है। ठीक, तो ध्यान रखना कि राष्ट्रपति को अध्यादेश जारी करने का जो आर्टिकल है वो है 123। तो दोस्तों ये थे आज के क्वेश्चन। आई होप कि आपको अच्छे लगे होंगे और एक्स्ट्रा फैक्ट्स भी समझ में आगे होंगे। ऐसे ही वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और अपने दोस्तों के बीच में ज़रूर शेयर कर सकते हैं। ठीक है, अब दोस्तों अगला टॉपिक रहेगा संसद। इस संसद को आप पढ़ के लाइएगा, इस पर आधारित आपको 20 महत्वपूर्ण क्वेश्चन करवाएंगे। हो सकता है कि एक दो टॉपिक और भी आपको करवाएं, कोशिश ये रहेगी कि आपको जल्दी जल्दी ये सब चीज़ें करवाई जाए। ठीक है, संसद में आपको पता है कि भाई क्या कहती है, लोकसभा राज्यसभा आती है, तो उसको आप अच्छे से पढ़ के आना। हालांकि राष्ट्रपति भी आता है, लेकिन राष्ट्रपति का टॉपिक हमने पढ़ लिया। ठीक है, तो संसद आप पढ़ के आइएगा।